नमस्कार, स्वागत है साहित्यिक झरोखा चैनल पर। आज हम करेंगे रस तात्विक विवेचन भाग दो। रस के बारे में विस्तार से हम भाग एक में जान चुके हैं। आज हम स्थायी भावों को उदाहरण के साथ समझने का प्रयास करेंगे और उनके तत्वों की विवेचना भी करेंगे। तो आइए प्रारंभ करते हैं। सबसे पहला है श्रृंगार रस। श्रृंगार रस के दो भेद हैं, संयोग श्रृंगार और दूसरा है वियोग श्रृंगार। इसे उदाहरण के साथ समझने के लिए हम यहाँ पर मैंने उदाहरण भी लिया है, तत्वों की विवेचना भी की है। लेकिन सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि श्रृंगार रस जो है वो किस लिए प्रयोग किया जाता है। श्रृंगार यानी प्रेम के भाव के लिए या रति के लिए प्रेम भाव को व्यक्त जहाँ पर किया जाता है वहाँ श्रृंगार रस होता है। संयोग श्रृंगार तब होता है जब नायक और नायिका साथ होते हैं और वियोग श्रृंगार तब होता है जब नायक और नायिका वियोगावस्था में होते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम संयोग श्रृंगार के बारे में जानेंगे, क्योंकि श्रृंगार रस के दो भेद होते हैं। पहला क्या है? संयोग श्रृंगार। तो संयोग श्रृंगार में क्या है, जब नायक और नायिका एक दूसरे के निकट होते हैं अर्थात संयोगावस्था होती है, ऐसे में जिस प्रेम भाव का परिपाक होता है वो संयोग श्रृंगार रस के अंतर्गत आता है। यहाँ उदाहरण से समझने का प्रयास करते हैं। राम को रूप निहारती जानकी, कंकन के नग की परछाही, याते सभे सुधि भूल गई, कर टेकी रही पल टारत नाही। यहाँ पर राम के रूप को निहार रही है कौन? जानकी। माता सीता राम को देख रही है। कैसे? अपने कंगन के नग की नग में राम की परछाई उन्हें दिखाई देती है और वो अपनी सुध बुध भूल जाती हैं। और इस ये जो स्थिति उत्पन्न हो गई है उसका एक पल भी वो खोना नहीं चाहती। पल टारत नाही कर अपने हाथ को एक जगह टेके रहती है, एक जगह रोक लेती है, क्योंकि वो उस घड़ी को खोना नहीं चाहती। राम के रूप को वो कहाँ देखती है? कंगन के नग में उनकी परछाई देखती है और उसको देखकर वो मुक्त हो, मोहित हो जाती हैं। तो अब इसी उदाहरण की तात्विक विवेचना अगर श्रृंगार रस के अंतर्गत करें तो यहाँ पर सबसे पहले हमने स्थायी भाव के बारे में जाना था। स्थायी भाव, विभाव, अनुभाव और संचारी भाव, ये चार भाव हैं जिनके माध्यम से जो रस है वो पूर्णता को प्राप्त होता है। तो श्रृंगार रस का स्थायी भाव क्या है? वो है रति। इसका विभाव क्या होगा? विभाव के तीन भेद होते हैं, पहला आश्रय, दूसरा आलंबन और तीसरा उद्दीपन। ये हम कर चुके हैं।
आश्रय कौन होता है? जिसके मन में वो भाव विचार पैदा होता है। यहाँ पर आश्रय कौन है? सीता, क्योंकि सीता नग में परछाई देखती है और किसकी देखती है? यानी उस भाव को उत्पन्न करने में आलंबन कौन है? राम। और उद्दीपन नग में प्रतिबिंबित राम की छाया। राम के प्रति सीता आकर्षित है, राम के प्रति प्रेम का भाव सीता के मन में है और उस भाव को उद्दीप्त कौन कर रहा है, तेज कौन कर रहा है? नग में जो राम की छाया दिखाई दे रही है सीता को, यानी उद्दीप्त क्या है, उद्दीपन क्या है? नग में जो प्रतिबिंब दिखाई देता है। अब इसमें अनुभाव, अनुभाव यानी सीता का जो क्या प्रतिक्रिया होगी इसमें, एक टक देखना या हाथ टेक कर स्थिर होना। लगातार वो उस परछाई को देख रही है और कहीं वो परछाई दिखना बंद ना हो जाए, इसीलिए वो अपने हाथ को एक जगह रोक लेती है, हाथ को टेक लेती है, रोक लेती है, उसे स्थिर कर लेती है। संचारी भाव, संचारी भाव जो तैतीस होते हैं ये संचार करते हैं, यानी गतिशील होते हैं। मन में वो हर्ष पैदा करते हैं, जड़ता, शरीर को जड़ स्थिति में ले आते हैं, मन में उत्सुकता का विचार भी आता है। तो इस तरह से ये संचारी भाव है जो सीता व्यक्त कर रही है या सीता के आ, उनके देह में ये उत्पन्न हो रहे हैं संचारी भाव। तो इन तत्वों के आधार पर हम देखते हैं कि संयोग श्रृंगार का परिपाक यहाँ पर हुआ है। और किसके मन में ये भाव उत्पन्न हो रहा है? सीता के मन में, क्योंकि आश्रय कौन है? सीता। तो तत्वों की अगर समीक्षा के आधार पर देखें तो जो उदाहरण दिया गया है इसमें संयोग श्रृंगार का सुंदर परिपाक हुआ है। श्रृंगार रस का जो दूसरा भेद है वो है वियोग श्रृंगार। ये क्या है? दूसरा भेद है श्रृंगार रस का, पहला संयोग और दूसरा वियोग। देखिए वियोग श्रृंगार में क्या होता है, जब नायक और नायिका एक दूसरे से अलग होते हैं अर्थात दूर हो जाते हैं, ऐसे में जो वियोग के कारण भाव उत्पन्न होते हैं या जो वियोग रस उत्पन्न होता है वो वियोग श्रृंगार के अंतर्गत आता है। यहाँ पर नायक नायिका एक दूसरे से अलग रहकर रहने से उनकी जो मानसिक दशा है वो अभिव्यक्त की जाती है और उसके माध्यम से अपनी वास्तविक स्थिति को बताने का प्रयास किया जाता है। तो आइए उदाहरण के माध्यम से यहाँ इसे समझने का प्रयास करते हैं। मधुबन तुम कत रहत हरे, विरह वियोग श्याम सुंदर के ठाड़े क्यों न जरे। ये भ्रमर गीत से ली गई पंक्तियां हैं। यहाँ पर जब गोपियां कृष्ण से वियोगावस्था में होती हैं, कृष्ण जब मथुरा चले जाते हैं तो अपने मन के भाव को व्यक्त करते हुए कहती हैं कि मधुबन तुम कत क्यों हरे भरे हो। जब वियोग विरह वियोग किसके? श्याम सुंदर। श्याम सुंदर यहाँ कौन है? कृष्ण। कि कृष्ण के वियोग में ठाड़े क्यों न जरे, अब तक खड़े हो, जल क्यों नहीं गए। गोपियाँ अपने मन के भाव को व्यक्त करते हुए किससे कह रही हैं? मधुबन से, जहाँ पर किसी समय यही मधुबन गोपियों को अच्छा लगता था जब कृष्ण उनके साथ थे, लेकिन जब कृष्ण उनसे दूर चले गए हैं तो वे मन के भाव को अभिव्यक्त कर रही हैं। तो यहाँ पर भी स्थायी भाव क्या है? रति का ही भाव रहेगा। जो स्थायी भाव है वो रति ही होगा। क्यों होगा? क्योंकि श्रृंगार रस का स्थायी भाव क्या है? रति। विभाव यहाँ पर कौन है? राधा या गोपियां। आलंबन कौन है यहाँ पर? कृष्ण। किसके मन में भाव पैदा हो रहा है वो कौन है? आश्रय यानी राधा या गोपियां। और आलंबन किसके लिए हो रहा है, उस भाव को उत्पन्न करने वाले कौन है? वो है कृष्ण। उस भाव को तेज कौन कर रहा है, बढ़ाने का कार्य कौन कर रहा है? मधुवन की सुंदर वाटिका। उसे देखकर क्या होता है कि कृष्ण की याद आती है राधा को, तो मधुवन की सुंदर वाटिका को वो याद करते हैं। इसमें अनुभाव क्या होंगे? व्यथापूर्ण संवाद, यानी अपने व्यथा को, दुख को, गाथा को वो बताती हैं, या विरही भाव भंगिमा और आक्रोश भरा प्रलाप, यानी वो आक्रोश में प्रलाप करती हैं, क्रोध व्यक्त करती हैं। और संचारी भाव इसमें क्या हो गए? उग्र उग्र हो जाएगा उनका स्वभाव, लेकिन इसके साथ साथ चिंता, मोह और विषाद भी उनके भावों में स्पष्ट होगा। लेकिन ये भाव स्थायी नहीं है, ये संचारी हैं जो गतिशील हैं, कुछ समय के लिए आते हैं और समाप्त हो जाते हैं। तो यहाँ पर इस उदाहरण के माध्यम से हमने जाना कि वियोग श्रृंगार के अंतर्गत जो तत्व हो किस प्रकार से कार्य करते हैं। यहाँ स्थायी भाव रति है, विभाव आश्रय, आलंबन और उद्दीपन के माध्यम से हमने समझा। अनुभाव जो व्यक्त करते हैं, जिसमें जो हमने जाना था कि अनुभाव भी अलग अलग होते हैं, जैसे कायिक अनुभाव है, वाचिक अनुभाव है, आहार्य अनुभाव है, तो वो इसके अंतर्गत आएंगे। और संचारी भाव जो गतिशील हैं, कुछ समय के लिए आते हैं और समाप्त हो जाते हैं। तो ये वियोग श्रृंगार हमने जाना उदाहरण के माध्यम से। दूसरा जो हमारा रस है वो है हास्य रस। हास्य रस का स्थायी भाव होता है हास। ये हमारे हृदय में हमेशा विराजमान रहता है और अनुकूल परिस्थितियां मिलते ही हम हंसने लगते हैं। तो स्थायी भाव क्या है? हास। और उससे उत्पन्न जो रस वो है क्या? हास, हास्य रस है। तो आइए उदाहरण के माध्यम से इसे जानते हैं। चना बनावे घासीराम, जिसकी झोली में दुकान, चना चूरम चूर बोले, बाबू खाने को मुंह खोले, चना खाते सब बंगाली, जिनकी धोती ढीली ढाली, चना जोर गरम। तो इन पंक्तियों को देखकर या इन पंक्तियों को पढ़कर हमें कैसा अनुभव हो रहा है कि किसी के बारे में बताया जा रहा है हँसी उत्पन्न करने के लिए कि घासी राम चना बना रहा है, उसकी झोली में ही दुकान है, चना चुरम चुर बोलता है और खाने बाबू खाने को मुँह खोल रहा है, चना खाते कौन है, सब बंगाली खाते हैं, वो ढीली ढाली धोती पहनते हैं। तो इससे क्या स्पष्ट हो रहा है कि हास्य रस कब उत्पन्न होता है? जब किसी व्यक्ति या वस्तु की विचित्र आकृति या अलग प्रकार की वेशभूषा हो जिसे देखकर हँसी आ जाए तो कौन सा रस उत्पन्न होता है? हास्य रस उत्पन्न होता है। तत्वों के आधार पर अगर हम इसकी विवेचना देखें तो इसका स्थायी भाव क्या है? हास है। विभाव आलंबन, सबसे पहले विभाव में क्या है? आश्रय। आश्रय कौन? पाठक, श्रोता या दर्शक। ये पंक्तियाँ पढ़ने वाला, सुनने वाला और ऐसे व्यक्ति को देखने वाला। आलंबन कौन है यहाँ पर? विलक्षण, विलक्षण वाणी, विलक्षण व्यक्ति, यानी अलग प्रकार की उसकी आवाज़, जैसे अगर किसी अलग अलग स्वर में इस इन पंक्तियों को गाया जाए तो हँसी आती है, और कोई विचित्र वेशभूषा पहनकर इन पंक्तियों को गाए या बताए तो भी हँसी आती है। उद्दीपन कौन है? विलक्षण मुद्रा। और एक तो उसने ढीली ढाली किसी ने धोती पहन रखी है, ऊपर से विचित्र वाणी में अपने व्यक्त कर रहा है, और उसके साथ साथ अपने मुख की, अपने चेहरे के जो हाव भाव हैं वो भी विचित्र मुद्राएँ प्रकट कर रहा है, विलक्षण चेष्टा उत्पन्न कर रहा है, तो इससे क्या होगा? विभाव उत्पन्न होगा। उसके बाद जो अनुभाव है, यानी आश्रय की हँसी, जो पाठक, श्रोता और दर्शक है वो हंसने लगेंगे। अश्रुपात, हाँ, हँसते हँसते आँखों से पानी भी आ सकता है, या मुस्कान, ये क्या है? अनुभाव। संचारी भाव, हर्ष, चपलता, कंप और रोमांच, ये संचारी भाव हैं जो हास्य रस को पूर्णता प्राप्त कर, करवाते हैं या पूर्णता प्रदान करते हैं। तो यहाँ पर हमने उदाहरण के माध्यम से जाना कि हास्य रस तत्वों के आधार पर किस प्रकार उत्पन्न होता है। तीसरा जो रस है वो है रौद्र रस। रौद्र रस का स्थायी भाव होता है क्रोध, यानी क्रोध हमारे मन में हमेशा विराजमान है, लेकिन जब वो उत्पन्न होता है तब वो रस के रूप में परिणित होता है। आइए उदाहरण के माध्यम से जानते हैं। रे नृप बालक काल बस बोलत तो ही न संभार, धन ही सम त्रिपुरारी धनु विदित संकल सकल संसार। तो देखिए, जो रौद्र, हमें गुस्सा कब आता है, क्रोध कब आता है? जब हमारा जो शत्रु है उसके द्वारा हमें ललकारा जाए, हमारा अपमान किया जाए या किसी के द्वारा अशोभनीय हरकत की जाए, तो उससे क्या होगा? क्रोध का भाव उत्पन्न होगा और वही क्रोध रौद्र रस में परिणित हो जाता है। तो यहाँ पर जो परशुराम है, तुलसीदास की पंक्तियाँ हैं ये, जब शिव धनुष को राम के द्वारा तोड़ दिया जाता है तो परशुराम को क्रोध आता है।
तो वही क्रोध भाव यहाँ पंक्तियों के माध्यम से व्यक्त किए हैं। परशुराम के भाव हैं ये। तो यहाँ पर स्थायी भाव क्या है? क्रोध। विभाव में आश्रय कौन है? परशुराम है। क्योंकि ये पंक्तियाँ परशुराम कहते हैं जब राम धनुष तोड़ देते हैं, शिव जी का धनुष जब सीता स्वयंवर में तोड़ दिया जाता है तो परशुराम कहते हैं, आलंबन क्या है? शिव का धनुष भंग होना यानी टूट जाना। जब शिव का धनुष भंग होगा या हुआ तभी तो परशुराम को क्रोध आया। और उद्दीपन क्या है? उस भाव को जो गुस्सा आया था परशुराम को, उसने तेज किस किस उसने किया? लक्ष्मण के वाल संवाद ने, क्योंकि लक्ष्मण ने ही ललकारा था परशुराम को। तो ऐसे में लक्ष्मण के जो संवाद थे उन्होंने परशुराम का क्रोध और ज्यादा बढ़ा दिया था, यानी उद्दीप्त कर दिया था। तो यहाँ पर अनुभाव क्या होंगे? आँखें लाल हो जाना, क्योंकि गुस्से में क्या होगा, आँखें लाल ही होंगी, मुस्कुराहट तो नहीं आएगी। आँखों में क्रोध होगा तो आँखें लाल हो जाएँगी। कटु शब्द जो कष्टदायक शब्द हैं, गर्जन, तर्जन, आवेग, इस प्रकार के जो भाव हैं संचारी अनुभाव वो व्यक्त होंगे। संचारी भाव यहाँ क्या होंगे? आवेग, उग्रता और गर्व, ये यहाँ पर संचारी भाव होंगे जो कुछ पल के लिए आएँगे और नष्ट हो जाएँगे या समाप्त हो जाएँगे, लेकिन कब? जब रौद्र रस पूर्णता को प्राप्त करेगा। तो ये ध्यान रखता है, रखना है कि जहाँ पर भी ऐसी पंक्तियाँ हों जहाँ क्रोध के भाव, अर्थात वहाँ पर स्थायी भाव क्या है? क्रोध, और उससे उत्पन्न रस क्या है? रौद्र रस। ये आप ध्यान में रखेंगे। चौथा जो हमारा रस है वो है करुण रस। देखिए करुण रस कब उत्पन्न होता है? जब कोई हमारा प्रिय व्यक्ति हमसे दूर हो जाता है, वियोग की अवस्था होती है, और वो कब होती है? जब इष्ट के नष्ट होने पर, इष्ट यानी जिसे हम अपना इष्ट मानते हैं वो जब समाप्त हो जाता है तो ऐसे में करुण रस की अभिव्यक्ति होती है या करुण रस का परिपाक होता है। जब कोई हमारा प्रियजन संसार को त्याग देता है और हमसे दूर हो जाता है, ऐसी ही अवस्था में करुण रस की अभिव्यक्ति होती है। तो यहाँ पर जो उदाहरण दिया है वो अभिमन्यु की मृत्यु का उदाहरण है, जिस पर उत्तरा प्रलाप करती है या विलाप करती है। फिर पीट कर सिर और छाती अश्रु बरसाती हुई, कुररी सुदृश सकरुण गिरारे गिरा से दैन्य दर्शाती हुई। बहुविधि विलाप प्रलाप वह करने लगी उस शोक में, निज प्रिय वियोग समान दुख होता न कोई लोक में। निज प्रिय, निज यानी अपने प्रिय के वियोग के समान, अपने प्रिय के बिछड़ जाने के समान इस लोक में कोई दुख नहीं है। तो यहाँ पर कैसा हमें लग रहा है? शोक का माहौल है, यानी हमारे मन में शोक का जो भाव है, दुख का भाव है वो हमेशा विराजमान रहता है। स्थायी भाव यहाँ पर क्या है? शोक है। और इससे उत्पन्न जो रस है वो क्या है? करुण रस है। तो यहाँ विभाव को अगर हम देखें तो आश्रय कौन है? उत्तरा, जो अभिमन्यु की पत्नी है, यानी नायिका या प्रियतमा। आलंबन कौन है? प्रियतम, जिसकी मृत्यु हो चुकी है। और वो इसमें, इस, इन पंक्तियों में वो कौन है? अभिमन्यु। उद्दीपन क्या है? प्रिय की याद, प्रिय वस्तु के दर्शन, कि प्रिय की जो वस्तु है उसके दर्शन करना, या उस अपने वियोग में जो बिछड़ गया है जो हमारा प्रिय, उसकी याद बार बार आना, तो वो क्या है, उस भाव को और ज़्यादा बढ़ा देती है। या उस व्यक्ति से जुड़ी हुई वस्तु को अगर हम देखते हैं तो उसकी याद और कहीं ज़्यादा बढ़ जाती है, जिससे कि करुण रस उत्पन्न होता है। तो यहाँ पर अनुभाव क्या होंगे? उच्छ्वास, लंबी लंबी साँसें लेना, आँखों से अश्रु आना, प्रलाप और रुदन, ये सब क्या है? अनुभाव होंगे। और यहाँ संचारी भाव, स्मृति, चिंता, ग्लानि, उन्माद, ये संचारी भाव हैं जो गतिशील हैं। तो इस प्रकार से उत्तरा यहाँ पर लाभ कर रही है, रो रही है। आश्रय यहाँ कौन है? उत्तरा है। और उत्तरा के मन में जो शोक का भाव है वो अभिमन्यु की मृत्यु के पश्चात और ज्यादा बढ़ जाता है, तो वो करुण रस में परिपाक होता है उसका, या करुण रस उत्पन्न होता है। तो यहाँ पर करुण रस की आप परिभाषा ध्यान में रखेंगे कि जब कोई हमारा प्रिय हमसे बिछुड़ जाता है या मृत्यु को प्राप्त होता है तो ऐसे में करुण रस का परिपाक होता है। आगे है वीर रस। वीर रस यानी वीरता के भाव की अभिव्यक्ति जहाँ पर होती है वहां वीर रस आता है। और वीरता का भाव कब आता है? जब कोई विपक्षी अत्याचारी या शत्रु विषम चेष्टाएँ करता है, यानी ऐसे कार्य करता है जो कि विपरीत है, जिनको देखकर उस, उसे समाप्त करने के भाव जागते हैं, तो ऐसे में जो उसको समाप्त या नष्ट करने का जो भाव है वो उत्साह हमारे मन में जब व्यक्त होता है तो वो उत्साह वीर रस में परिणित हो जाता है। तो वीर रस का स्थायी भाव क्या है? उत्साह। उत्साह किसका? शत्रु को नष्ट करने का, जो विषम चेष्टाएँ उत्पन्न करता है या विषम कार्य करता है उसको नष्ट करने के लिए जो उत्साह का भाव जागृत होता है वो वीर रस में परिणित होता है। तो स्थायी भाव यहाँ पर क्या है? उत्साह। ये उदाहरण के माध्यम से समझते हैं। जो वेद जाता भानु का कर अंधकार समूह को, वह पार्थ नंदन घुस गया त्यों वेद चक्रव्यूह को। थे वीर लाखों पर किसी से गति न उसकी रुक सकी, सब शत्रुओं की शक्ति उसके सामने सहसा थकी।
अभिमन्यु जब चक्रव्यूह को बेधने के लिए घुसते हैं तो उनकी वीरता का यहाँ वर्णन है। अभिमन्यु जो अनेक योद्धाओं से घिरे हुए थे, वो योद्धा उन्हें ललकार रहे थे, लेकिन अभिमन्यु उनसे डरे नहीं, बल्कि उनके मन में और ज़्यादा उत्साह बढ़ा। किस लिए? उन शत्रुओं से लोहा लेने के लिए वो और अधिक उत्साहित हुए। और वो कैसे? जैसे भानु सूर्य की किरणें अंधकार को भेद जाती हैं, उसी प्रकार अर्जुन के पुत्र कहाँ घुस गए थे? चक्रव्यूह को भेद भेद डाला था और उसमें घुस गए थे। और वीर लाखों थे वहां पर, शत्रु जो लाखों थे, लेकिन उसकी गति कोई न रोक सका। और सब शत्रुओं की शक्ति ऐसे लगता था कि अभिमन्यु के सामने थक गई हैं। तो यहाँ पर अभिमन्यु है जो आश्रय है, यानी कौन ये, किसके मन में ये भाव व्यक्त हुआ? उत्साह का भाव जागा किसके मन में? अभिमन्यु के मन में। आलंबन कौरव सेना, कौरव सैनिक उसके सामने ऐसी चेष्टाएं कर रहे थे, ऐसी हरकतें कर रहे थे कि जो अभिमन्यु है वो उनको नष्ट करना चाहते थे। और उद्दीपन क्या है? अभिमन्यु के मन में इस भाव को बढ़ाने का कार्य कौन कर रहा था? शत्रुओं की चेष्टाएं, जो वहां सेना थी और युद्ध का जो वातावरण था, वो ऐसे उन उन सबसे क्या हो रहा था? अभिमन्यु के मन में जो उत्साह का भाव है वो और ज़्यादा अधिक बढ़ रहा था। अनुभाव क्या है? मुख पर चमक। अभिमन्यु जब लड़ रहे थे तो उनके मुख पर एक अलग ही चमक उत्पन्न हो रही थी। आक्रमण आक्रमण का विचार और अपनी गति में तेजी, लड़ने की जो गति है वो बढ़ गई थी उनकी। संचारी भाव क्या है? गर्व, रोमांच, औत्सुक्य और हर्ष, ये संचारी भाव है जिससे कि उत्साह नामक भाव वीर रस में परिणित होता है। तो ये किस प्रकार शत्रु सेना के सामने अपनी वीरता को प्रदर्शित करने के लिए या उस वातावरण से जो उत्साह नामक स्थायी भाव है वो वीर रस में परिणित हो जाता है। तो यहाँ पर वीर रस की आप परिभाषा ध्यान में रखेंगे, वीर रस का स्थायी भाव उत्साह होता है ये भी ध्यान में रखेंगे। तो ये तत्वों के आधार पर विवेचना इसी प्रकार से करनी है आपको उदाहरण सहित, क्योंकि जब पेपर में पूछा जाएगा तो वहाँ आपको जब तात्विक वीर रस की तात्विक तात्विक विवेचना पूछी जाएगी तो आप ये बताएंगे कि वीर रस का स्थायी भाव उत्साह है, विभाव उसमें क्या होगा, अनुभाव क्या होगा, संचारी भाव क्या होगा, और उसको आप उदाहरण के साथ समझाएंगे या स्पष्ट करेंगे कि ये किस प्रकार से परिणित होता है वीर रस में, जो उत्साह नामक स्थायी भाव है। इसके बाद है अद्भुत रस। अद्भुत जैसे नाम से स्पष्ट है, अनोखा। जब भी हम कुछ असाधारण, अलौकिक या आश्चर्यचकित करने वाली वस्तु को देखते हैं या उसके बारे में सुनते हैं तो अद्भुत रस उत्पन्न होता है। अद्भुत रस का स्थायी भाव क्या है? विस्मय या आश्चर्य। ये हमारे मन में हमेशा विराजमान रहता है और जब इसे अनुकूल परिस्थितियां मिलती है तो ये अद्भुत रस में बदल जाता है। उदाहरण से समझते हैं। अखिल भुवन चर अचर सब, हरि मुख में लखी मात, चकित भई गदगद गिरा, विकसित दृग पुलकात। ये जो उदाहरण है, ये माता यशोदा के मन के भावों को अभिव्यक्त करता है। जब कृष्ण मिट्टी खा जाते हैं तो माता यशोदा उनसे मुख को खोलने के लिए कहती है कि दिखाओ तुमने मिट्टी खाई या नहीं। और जैसे ही कृष्ण मुँह खोलते हैं, अखिल भवन, भुवन चर अचर सब की संपूर्ण सृष्टि हरि के मुख में लखी देखकर माता यशोदा चकित हो गई, गदगद गिरा और विकसित दृग पुल, पुलकात, जो बड़े बड़े दृग हैं वो पुलकित हो उठे। तो ये आ, कब आश्चर्यचकित हुई, अद्भुत रस कब उत्पन्न हुआ? जब कृष्ण के मुँह खोलने पर जब माता मिट्टी ढूँढने का प्रयास करती है तो वहाँ पर तो संपूर्ण सृष्टि उन्हें दिखाई देती है, पूर्ण ब्रह्मांड उन्हें दिखाई देता है। तो ऐसे में जो माता है वो आश्चर्यचकित हो जाती है और उसमें अद्भुत रस की परिणति होती है। तो यहाँ पर स्थायी भाव क्या है? विस्मय या आश्रय। विभाव में आश्रय किस, आश्रय कौन है? माता यशोदा, क्योंकि माता यशोदा कृष्ण के मुँह में देखती हैं। आलंबन कौन हुआ? कृष्ण का मुख। उद्दीपन कौन है? कृष्ण के मुख में सारी सृष्टि का दर्शन। जब देखती हैं कि कृष्ण के मुँह में क्या है, कृष्ण के मुँह में तो संपूर्ण ब्रह्मांड है, तो उद्दीपन क्या हुआ? कृष्ण के मुख में सारा संसार जब दिखाई देता है तो वही उद्दीपन होगा। अनुभाव रोमांच हो जाती हैं, गदगद हो जाती हैं। संचारी भाव क्या है? आवेग, हर्ष और भ्रांति। उन्हें भ्रांति होती है कि कहीं मुझे भ्रम तो नहीं हो गया। तो ये क्या है इसमें? आवेग, हर्ष और भ्रांति, ये संचारी भाव हैं। तो इस प्रकार से जो विस्मय या आश्रय भाव है वो अद्भुत रस में परिणित होता है। सातवां यहाँ पर है विभत्स रस। विभत्स रस कब उत्पन्न होता है? जब हम किसी घृणित, मैली कुचेली, गंदी या दुर्गंध वाली वस्तु या स्थान देखते हैं तो इससे क्या होता है कि मन में घृणा का भाव उत्पन्न होता है, जिसकी अभिव्यक्ति किसमें होती है? विभत्स विभत्स रस में। तो यहाँ पर स्थायी भाव क्या होगा? घृणा। इसे जुगुप्सा भी कहा जाता है। तो घृणा या जुगुप्सा यहाँ स्थायी भाव का कार्य करेंगे और जो इससे उत्पन्न रस है वो क्या है? विभत्स रस। तो उदाहरण के माध्यम से समझते हैं। सिर पर बैठ्यो काग, आंखी दो खात निकारत, खींचत जीभ ही स्यार अति ही आनंद उर्धारत, गिद्ध जांग कह खोदि खोदि के मांस उचारत, स्वान अंगुरीन काट काट के खात विदारत। तो यहाँ पर युद्ध भूमि का वर्णन है कि चारों ओर अध कटे जो शरीर पड़े हैं, किसी के सिर पर जो मृत देह है उसके सिर पर कौआ बैठा है, उसकी दोनों आँखें निकाल रहा है। जो सियार है वो किसी मृत शरीर की खींचत जीभ ही, जीभ खींच रहा है और उसके मन में बड़ा आनंद है। किसके मन में आनंद है? सियार के मन में आनंद है। गिद्ध जो है वो उसकी जांग को खोद रहा है और मांस उखाड़ रहा है। जो स्वान यानी कुत्ता उसकी उंगलियाँ काट काट कर खा रहा है। तो ऐसा दृश्य देखकर मन में प्रसन्नता तो नहीं आएगी, घृणा ही उत्पन्न होगी और घृणा का भाव अपने आप पैदा होता है। क्यों? क्योंकि स्थायी है, हमारे मन में घृणा का भाव भाव पहले से विराजमान है और जब इस प्रकार का दृश्य हम देखते हैं तो ये भाव विभत्स रस में परिणित हो जाता है। तो यहाँ पर विभाव को अगर देखें तो आश्रय यहाँ कौन होगा? जो ऐसे दृश्य को देखने वाला दर्शक है या पढ़ने वाला पाठक है, जिसने इसे देखा है उसके मन में भी ये भाव पैदा होगा, रस पैदा होगा, या हम जो पढ़ने वाले हैं वो भी इसे देखकर प्रसन्नता का अनुभव नहीं करेंगे बल्कि घृणा ही उत्पन्न होगी। तो पाठक या पढ़ने वाला, आलंबन यहाँ पर कौन है? युद्ध के बाद का जो दृश्य है, जो घृणा उत्पन्न करने वाला दृश्य है, वो आलंबन है, क्योंकि उसी से ये भाव पैदा हो रहा है। उद्दीपन क्या है? काग जो कौवा है, जो सियार है, गिद्ध है, जो कुत्ता है, उनके जो कार्य हैं, गतिविधियाँ हैं, वो क्या है, इस भाव को और ज़्यादा तेज कर रही है। इसके साथ साथ वातावरण में जो दुर्गंध फैली है, चारों ओर जो रक्त बिखरा पड़ा है, जो मांस है, अस्थियाँ पड़ी है, वो इस भाव को और ज़्यादा तेज करती हैं। अनुभाव यहाँ पर क्या होगा? जो आश्रय है वो उसकी प्रतिक्रिया क्या होगी? नाक सिकोड़ेगा, मुंह फेरेगा, फिर उससे उसमें संचारी भाव क्या होंगे? ग्लानि उत्पन्न होगी, आवेग या व्याधि। तो इस प्रकार के उसके जो संचारी भाव हैं वो उत्पन्न होंगे। तो यहाँ पर आप ध्यान रखें कि विभत्स रस का स्थायी भाव घृणा है और वो कैसे हमारे मन में पहले से विराजमान है। हम कुछ भी ऐसा देखते हैं या सुनते हैं या पढ़ते हैं तो इसी प्रकार से ये भाव जो विभत्स रस है ये परिणति को प्राप्त होता है या पूर्ण होता है। आठवां है भयानक रस। भयानक रस तब उत्पन्न होता है जब भय जिसे हमें लगे, जैसे किसी ऐसी वस्तु जो डरावनी है, कोई ऐसा प्राणी, शत्रु को देखकर भी हमारे मन में भय की स्थिति उत्पन्न होती है, जिससे कि भयानक रस की अभिव्यक्ति होती है। भयानक रस का जो स्थायी भाव है वो क्या है? भय। यानी भय हमें कोई सिखाता नहीं है कि हमें किसी चीज से डरना है, ये तो पहले से ही हमारे मन में विराजमान है और जब ऐसी परिस्थितियां उत्पन्न होती है तो भय भयानक रस में परिणित हो जाता है। जैसे उदाहरण से जानते हैं, एक और अजगरही लखी एक और मृगराज, विकल बटोही बीच ही परयो मूर्छा खाए। कि एक और तो अजगर है, अजगर को देखा, एक और मृगराज को, शेर को देखा, विकल, व्याकुल, बटोही यानी राही जो रास्ते पर जाने वाला है, पथिक, बीच ही, बीच में है और परयो मूर्छा खाए। दोनों को देखकर उसके पास कोई रास्ता नहीं मिला और वो अजगर और मृगराज को, मृगराज यानी जो सिंह है और अजगर है, दोनों को देखकर जो मुसाफिर है, जो राही है, वो फंस जाता है और डर के मारे मूर्छित होकर वहीं गिर जाता है। तो यहाँ पर जो भय है वो किसके मन में उत्पन्न हो रहा है? आश्रय यहाँ कौन है? बटोही या राही। आलंबन क्या है? अजगर और शेर, क्योंकि दोनों एक एक तरफ अजगर है और एक तरफ शेर है, दोनों को देखकर उसे डर लगता है, तो आलंबन क्या हुआ? अजगर और शेर। उद्दीपन क्या है? विषम रूप देखना, अकेलापन। एक तो वो अकेला है, उसे और ज्यादा डर लग रहा है। दूसरा भयानक रूप उसे दिखाई देता है अजगर और मृगराज दोनों का। अनुभव क्या उत्पन्न होंगे? ये किसके मन में हो रहा है अनुभव? आश्रय के मन में। डर लगेगा उसे, शंका, दैन्य दीनता का भाव आएगा, उसकी साँसें फूलने लगेगी, धड़कन और ज्यादा बढ़ जाएगी। ये सब किसके कारण हो रहा है? स्थायी भाव भय के कारण, जो उसके मन में पहले से विराजमान है। संचारी भाव क्या होगा? आवेग, त्रास, दीनता और विषाद का भाव उसके मन में आएगा, लेकिन ये कुछ पल के लिए। क्यों? क्योंकि बाद में तो वो मूर्छी, मूर्छा, मूर्छित हो गया है। यानी ये संचारी भाव है जो कुछ पल के लिए आता है। हो सकता है वो भाग भी जाता, लेकिन तब भी उसके मन में डर तो था जो उसे भागने को मजबूर कर रहा है। तो ये संचारी भाव कुछ पल के लिए यहाँ आएँगे। और ये किसमें परिणति हो रही है? ये भयानक रस में परिणति हो रही है। किसकी? स्थायी भाव जो भय है उसकी परिणति भयानक रस में पूर्ण होती है। तो स्थायी, आप ध्यान रखेंगे कि भयानक रस का स्थायी भाव क्या है? भय है। और उधर उसे उदाहरण के माध्यम से उसके तत्वों की विवेचना इस प्रकार से कर सकते हैं। नौवां रस जो यहाँ है वो है शांत रस। शांत रस का जो स्थायी भाव है वो है प्रसाद या निर्वेद। तो यहाँ पर शांत रस कब उत्पन्न होता है? जब मानव ये जान लेता है कि जो संसार है ये नश्वर है, और इस नश्वरता का ज्ञान होने पर हमें इस संसार से, इस लोक से विरक्ति का भाव उत्पन्न होता है। वो विरक्ति क्या है? निर्वेद। और ये हमारे मन में विराजमान रहती है। अनुकूल परिस्थितियां जब मिलती है तो हमारा इस संसार से मोह भंग होने लगता है और उसकी परिणति किसमें होती है? शांत रस में। उदाहरण से समझने का प्रयास करते हैं। प्रसाद जी की ये पंक्तियां हैं। समरस थे जड़ या चेतन, सुंदर साकार घना था, चेतनता एक विलसती, आनंद अखंड घना था। कामायनी की पंक्तियां हैं। जब मनु को शांत रस की परिणति होती है, आनंद प्राप्त होता है, निर्वेद के भाव जब उसके मन में जो स्थायी भाव है वो जागृत हो जाते हैं कि समरस थे जड़ और चेतन, सब में समानता थी, चाहे वो जड़ है चाहे चेतना से युक्त प्राणी है, सब समान थे, चारों ओर सुंदरता थी और सब में एक अखंड आनंद का अनुभव हो रहा था। और कब? जब सब सब एक समान स्थिति में थे। तो यहाँ पर आनंद की अनुभूति है, जो लौकिक भेदभाव है वो समाप्त हो जाते हैं। तो इसमें विभाव कौन है? आश्रय। आश्रय कौन? जिसमें आध्यात्मिक कांति है, यानी जिसने अध्यात्म के भेद को जान लिया है वो व्यक्ति। इसमें अगर हम माने तो ये क्योंकि कामायनी के हैं तो यहाँ पर आध्यात्मिक शांति किसको मिली? मनु को। तो यहाँ पर आश्रय कौन है? मनु या आध्यात्मिक कांति वाला व्यक्ति। आलंबन क्या है? परमात्मा का चिंतन और संसार की असारता का ज्ञान। कि मनु ने ये जान लिया था कि ये संसार नश्वर है तो नाशवान है, तो इसीलिए संसार की जब असारता का ज्ञान प्राप्त हुआ तो उन्हें इस लोक से विरक्ति का अनुभव हुआ और मोक्ष की प्राप्ति का ज्ञान उन्होंने लिया। उद्दीपन क्या है? एकांत स्थान और ईश्वर की कृपा। हम भगवान में अपना ध्यान लगाते हैं और उनसे कृपा प्राप्ति की कामना करते हैं और यही भाव क्या है, उस विचार को और ज़्यादा तेज करते हैं। अनुभाव आश्रय के मन में क्या पैदा होगा? पुलकित होगा, आनंद आएगा, रोमांच होगा, गदगद होगा। और संचारी भाव क्या होंगे? खुशी होगी उसे, हर्ष होगा, स्मरण, कुछ बातें कुछ पल के लिए या, याद आएंगी और उद्वेग। तो इस प्रकार से जो निर्वेद है वो शांत रस में परिणित होता है। फिर है वात्सल्य रस। वात्सल्य रस में जो स्थायी भाव है वो क्या है? शिशु या बालक के प्रति जो स्नेह या प्रेम का भाव है वो वात्सल्य रस में परिणित होता है। वैसे मूल रूप से नौ ही स्थायी भाव माने गए हैं। वात्सल्य रस को विद्वानों ने, क्योंकि ये भी प्रेम का भाव है, तो इसे श्रृंगार रस के अंतर्गत ही रखा है। लेकिन ये क्योंकि सूरदास के पदों में विशेष रूप से ये भाव या ये रस उत्पन्न हुआ है तो हम इसे दसवें रस के रूप में पढ़ रहे हैं। मया मैं नहीं माखन खायो, भोर भये गयन के पाछे, मधुवन मोही पठायो। सूरदास की पंक्तियां हैं। जब कृष्ण पर जो गोपियां हैं वो कहती हैं कि कृष्ण हमारा सारा माखन खा गए, तो अपनी माँ को सफाई देते हुए, माता यशोदा को सफाई देते हुए कृष्ण क्या कहते हैं? मैया मैं मैंने माखन नहीं खाया, भोर भये कि सुबह होते ही तो गैयन के पाछे, गायों के पीछे मुझे मधुवन में भेज दिया था, फिर मैं माखन कहाँ से खाऊंगा। तो जब कृष्ण ऐसी बातें करते हैं तो यशोदा के मन में प्रेम का भाव उत्पन्न होता है। तो यहाँ पर आश्रय कौन हुआ?
माता यशोदा या हम जो पढ़ रहे हैं या श्रोता जो आप सुन रहे हो, तो यहाँ पर माता यशोदा, पाठक या श्रोता कौन है? आश्रय हैं। आलंबन क्या है? कृष्ण का बाल रूप, कृष्ण की जो बातें हैं वो, या कृष्ण क्या है यहाँ? आलंबन है। उद्दीपन, कृष्ण की किरणाएं, उसका बोलना, उसका भोलापन, उसके कार्य, कृष्ण का जो तर्क वितर्क है वो, तो ये क्या है? उस भाव को और ज़्यादा तेज करते हैं। अनुभाव यहाँ क्या होगा? यशोदा का अनुभाव किसके मन में है? माता यशोदा के मन में। यशोदा का रोमांचित होना, पुलकित होना, गदगद होना और संचारी भाव, मोह होगा, गर्व होगा और चंचलता का भाव भी उत्पन्न होगा। तो इस प्रकार बालक प्रेम, बालक परक जो स्नेह या प्रेम का भाव है वो वात्सल्य रस में परिणित होता है। विशेष तौर पर ये सूरदास के पदों में वात्सल्य रस, सूर वात्सल्य रस के विशेष जो उदाहरण है वो सूरदास के पद देखे जा सकते हैं, जो कि वात्सल्य रस से परिपूर्ण है। इसके बाद है भक्ति रस। भक्ति रस को भी कुछ विद्वानों ने नौ भावों से अलग नहीं माना है, जो नौ हमारे स्थायी भाव हैं उनसे अलग नहीं माना है, क्योंकि मानते हैं कि ये भी प्रेम का ही भाव है, तो ये भी श्रृंगार रस के अंतर्गत ही शामिल किया जाना चाहिए। नौ हमारे स्थायी भाव हैं, लेकिन मूल रूप से अगर देखा जाए तो नौ स्थायी भावों के साथ जो रस है वो ग्यारह माने गए हैं, क्योंकि जो वात्सल्य और भक्ति है ये दोनों ही प्रेम के अंतर्गत यानी श्रृंगार रस के अंतर्गत शामिल किए गए हैं। तो आप ये ध्यान रखेंगे कि जो स्थायी भाव है वो नौ हैं, लेकिन रस की संख्या या जितने भी रस है उनकी संख्या ग्यारह मानी गई है। तो हम यहाँ ग्यारहवां रस कर रहे हैं, भक्ति रस। इसका स्थायी भाव क्या होगा? ईश्वर के प्रति जो प्रेम का भाव है, क्योंकि श्रृंगार यानी रति अर्थात प्रेम, तो ईश्वर के प्रति जो रति का भाव है वो यहाँ स्थायी भाव है। विभाव यहाँ क्या है? आश्रय। आश्रय में कौन है? भगत। भगत कौन है? कबीर की पंक्तियां हैं। अखड़ियां झाई पड़ी पंथ निहारी निहारी, जीबड़ियां छाला पड़िया राम पुकारी पुकारी। कबीरदास की पंक्तियां, वो क्या कहते हैं कि मेरी आंखों में झाइयां पड़ गई हैं आपका रास्ता देखते देखते, जीभ में छाले पड़ गए हैं राम नाम पुकारते पुकारते, लेकिन फिर भी जो राम है वो मुझे दर्शन नहीं दे रहे हैं। तो कबीर आश्रय हैं, उनके आलंबन कौन है? किसको याद कर रहे हैं? राम को या ईश्वर को? उद्दीपन क्या है? अलौकिक गुण संपन्नता, जो राम की अलौकिकता है वही कबीर को आकर्षित करती है और वो उसके भाव को तेज भी कर रही है। तो इससे कबीर के मन में अनुभाव क्या होंगे? रोमांचित होंगे, जो कथन है वो व्यक्त करेंगे, निवेदन करेंगे ईश्वर से। और संचारी भाव क्या होंगे? दैन्य का भाव आएगा, समृद्धि का भाव पैदा होगा। ये क्या है? ये संचारी भाव हैं। तो इस प्रकार से ईश्वर के प्रति जो प्रेम का भाव है वो भक्ति रस में परिणित हो जाता है, जिसे कि भक्ति रस कहा जाता है।
तो ये आप बहुत अच्छे से ध्यान में रखेंगे। तो आज इस वीडियो के माध्यम से हमने जाना कि जो रस हैं वो कितने हैं, ग्यारह रस हैं। इनकी हमने जो तात्विक विवेचना की है, स्थायी भाव, विभाव, अनुभाव और संचारी भाव के अंतर्गत उदाहरणों के माध्यम से मैंने आपको समझाने का प्रयास किया है और उम्मीद करती हूँ कि आप इसे बहुत अच्छे से समझ पाए हो। अगर ऐसा है तो आप कमेंट ज़रूर करें और इसके साथ साथ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।